नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अरविंद मिश्रा स्वागत करता है आपका घर बैठे खेल खेल में हिंदी साहित्य सीखने के इस कार्यक्रम में। दोस्तों, आज हम लोग देखने की कोशिश करेंगे मुक्तिबोध की कविता अंधेरे में। अंधेरे में निराला की कविता राम की शक्ति पूजा की तरह ही एक लंबी और कथात्मक कविता है। दोस्तों, मुक्तिबोध का संबंध तार सप्तक के रचनाकारों से रहा है। तार सप्तक जैसा कि नाम से स्पष्ट है, सात सुरों को सरगम कहते हैं, उसे ही सप्तक कहते हैं। जिस प्रकार सुरों की संख्या सात होती है, उसी प्रकार तार सप्तक पत्रिका में रचनाकारों की रचनाएँ जो शरीक की गईं, उन रचनाकारों की संख्या सात मानी गई। पहले तार सप्तक में यदि आप देखें तो अज्ञेय, मुक्तिबोध, रामविलास शर्मा, प्रभाकर माचवे, भारत भूषण अग्रवाल, गिरजा कुमार माथुर जैसे रचनाकारों की रचनाओं को रखा गया। मुक्तिबोध प्रयोगवाद और नई कविता धारा से जुड़े हुए थे। प्रयोगवाद और नई कविता धारा में व्यक्ति को विशेष महत्व दिया गया। इसका अर्थ यह तय है कि मुक्तिबोध की रचनाओं में भी कहीं ना कहीं व्यक्तिवाद है। लेकिन एक दूसरी बात कि मुक्तिबोध जीवन को तो व्यक्तिवादी स्तर पर लेते थे, किंतु उनके काव्यगत संस्कार मार्क्सवादी थे। अर्थात एक तरफ उनमें व्यक्तिवाद था तो दूसरी तरफ उनमें कहीं ना कहीं समाजवाद और मार्क्सवाद था। मुक्तिबोध इस बात को मानते थे कि समाज का ठीक होना आवश्यक है, परंतु उससे पहले यह आवश्यक है कि व्यक्ति अपने को संशोधित करे। इसलिए लिखते हैं, जो है उससे बेहतर चाहिए। पूरी दुनिया को साफ करने के लिए एक मेहतर चाहिए, पर मैं वो हो नहीं पाता। मुक्तिबोध इस बात को जानते थे कि जब तक व्यक्ति सजग नहीं होगा, जब तक व्यक्ति जागरूक नहीं होगा, आत्मोद्बोधन का प्रयोग नहीं करेगा, स्वयं को उद्बोधित नहीं करेगा, तब तक समाज नहीं जग सकता, समाज नहीं सुधर सकता। दोस्तों, जाहिर सी बात है कि व्यक्ति मध्यम वर्ग से आया। आपने सुना होगा कि पूंजीवाद के आने से आधुनिक सभ्यता का जन्म हुआ। पूंजीवाद आया तो उद्योगवाद आया, उद्योगवाद के आने से महानगरीकरण का जन्म हुआ। इन व्यवस्थाओं ने मध्यम वर्ग को जन्म दिया। यह माना गया कि मध्यम वर्ग कुछ और नहीं बल्कि पूंजीवाद, अंग्रेजी शिक्षा और महानगरीकरण की उत्पत्ति है। और यह मध्यम वर्ग आत्मकेंद्रित निकला, अवसरवादी निकला, महत्वाकांक्षी निकला। जाहिर सी बात है, अपने बारे में सोचना यहीं से व्यक्तिवाद जन्म लेता है, यानी मध्यम वर्ग से व्यक्तिवाद आया। फिर से सुनिएगा, बातों को दोहराने की कोशिश। मुक्तिबोध की कविताएं एक तरफ मध्यम वर्गीय व्यक्ति को पकड़ने की कोशिश करती हैं और दूसरी तरफ समाजवाद यानी सामाजिक चेतना, मार्क्सवादी चेतना को भी उभारने की कोशिश करती हैं। इसलिए उनकी कविताओं में समाज और व्यक्ति दोनों का भाव देखा जाता है। और तब उन्होंने माना कि व्यक्ति के संशोधन से ही समाज का संशोधन हो सकता है, तो यह व्यक्ति मध्यम वर्ग से आया। मुक्तिबोध की कविताएं हर हाल में मध्यम वर्गीय छद्म चेतना को उद्घाटित करती हैं। मुक्तिबोध की कविताओं में मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी ही नायक है और यही अलग-अलग प्रतीकों के रूप में उभर करके आया है। चाहे कविता ब्रह्म राक्षस हो, ब्रह्म राक्षस भी अपने आप में मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवियों का परिचायक है। चाहे अंधेरे में कविता का रक्ता लोक स्नात पुरुष हो, वह भी मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवियों का परिचायक है। यूं कह सकते हैं कि जनवादी चेतना का परिचायक है, मध्यम वर्गीय चेतना का परिचायक है। तो मुक्तिबोध की कविताओं के केंद्र में मध्यम वर्ग है, उसकी छद्म चेतना है। यह छद्म चेतना है क्या दोस्तों? यह मध्यम वर्ग वास्तव में आया तो है निम्न वर्ग से, इसीलिए यह समाजवाद की बात सोचता आया है। लेकिन पीड़ा यह है कि यह अपने लिए उच्च वर्गीय महत्वाकांक्षाओं को भी हासिल करना चाहता है। एक तरफ यह उच्च वर्गीय पूंजीवादी सुविधाओं को हासिल करना चाहता है और दूसरी तरफ निम्न वर्गीय यानी समाजवादी हितों की भी बात करना चाहता है। जाहिर सी बात है कि यह पूंजीवादी हितों की ओर जाए या समाजवादी आकांक्षाओं की ओर, यह तय नहीं कर पाता। यही इसकी छद्म चेतना है, यही इसका संघर्ष है। चाहे आप ब्रह्म राक्षस देखें, चाहे आप अंधेरे में देखें।
ब्रह्म राक्षस का नायक ब्रह्म राक्षस जानता सब कुछ है, बुरे से अच्छा, अच्छे से भी अच्छे और उससे भी अच्छे का संगर, किंतु एक चढ़ना और उतरना। वह पिस गया भीतरी और बाहरी दो कठिन पाटों के बीच, ऐसी ट्रेजेडी है नीच। और अंधेरे में का नायक भी सदियों से जकड़ी हुई, जब्दी हुई, जंग खाई सिटकिनी को जबरदस्ती खोल करके जाना चाहता है रक्ता स्नात, रक्तालोक स्नात पुरुष से मिलने के लिए, किंतु उसके जाने से पहले, मिलने से पहले मन में कई दुविधाएं। वह कहता है मुझे अपनी कमजोरियों से लगाव है। और कमजोरियां क्या हैं? मध्यम वर्ग की कमजोरियां हैं, उसकी उच्च महत्वाकांक्षाएं। मध्यम वर्ग के द्वारा देखे गए सपने, उसकी आंखों में कई सपने पल रहे हैं। वह अपने आप को सबसे बड़ा देखना चाहता है, वह चांद चाहता है। हम बिल्कुल सही पकड़ रहे हैं, मुक्तिबोध की कविताओं का संकलन का नाम है चांद का मुंह टेढ़ा है। उसे चांद चाहिए। उसके हौसले चाहे जैसे भी हों, उसकी आकांक्षाएं असीमित हैं। तो आप देखेंगे कि मुक्तिबोध की कविताओं के केंद्र में मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी है, मध्यम वर्ग की छद्म चेतना है, उसका अपराध बोध है। दोस्तों, यह मध्यम वर्ग क्रांति का वाहक रहा है, क्रांति का अग्रदूत रहा है। इसने आजादी के पहले न जाने कितने लक्ष्य निर्धारित किए थे। इसके मन में यह भाव था कि भारत जब आजाद होगा तो लोकतंत्र की स्थापना होगी, समाजवाद की स्थापना होगी, स्वतंत्रता, मानवता, बंधुत्व, न्याय जैसे मूल्यों की स्थापना होगी। और इन्हीं लक्ष्यों को लेकर यह आजादी की लड़ाई लड़ा था। यह मध्यम वर्ग आरंभ में उदासीन था, लेकिन अपनी निष्क्रियता को तोड़कर जब सामाजिक राष्ट्रीय मंच पर सक्रिय होता है तो इसने कई गोल सेट किए थे। परंतु पीड़ा की आजादी तो मिली, स्वतंत्रता तो मिली, किंतु इन्हीं मूल्यों के साथ इसी मध्यम वर्ग ने विश्वासघात किया। स्वतंत्रता, न्याय, मानवता, इन सभी मूल्यों को यह मध्यम वर्ग ही बेचकर खाया। इसलिए आप देखेंगे कि अंधेरे में कविता में भी एक अजीब विचित्र क्विक प्रोसेशन की चर्चा है, एक जुलूस की चर्चा है। और इस जुलूस में कैसे लोग शामिल हैं? शामिल हैं शहर के विद्वान, जगमगाते कवि, आलोचक, उद्योगपति, मार्शल, लेफ्टिनेंट, कर्नल। और तब कवि लिखता है कि रक्तपाई वर्ग से नाभि नाल बंद लोग हैं। कौन? मध्यम वर्ग, जो रात में तो जुलूस में चलती हैं, किंतु दिन में षड्यंत्र करती हैं। कैसा षड्यंत्र? मूल्यों को खत्म करने का षड्यंत्र। और मूल्य कैसे? व्यवस्था में रहकर व्यवस्था का भोग करते हुए और जनवाद की हत्या करने के लिए आमादा है यह मध्यम वर्ग। यह चाहता तो है कि व्यवस्था में इसे हिस्सा मिले, और इसीलिए व्यवस्था में रहकर यह व्यवस्था का भोग करते हुए यह सुविधा भोगी वर्ग है, किंतु यह भूल जाता है कि सुविधाओं के भोगने के चक्कर में अपनी इन कमजोरियों से जुड़ा यह मध्यम वर्ग रक्त पाई रक्त पिपासु वर्ग से नाभि नाल बंद हो गया है। किसका रक्त पीने वाला? जनवाद का, सर्वहारा का, जन सामान्य का। यही पीड़ा है मुक्तिबोध की कविताओं में। उनकी कविताएँ हमेशा सभी स्तरों पर मध्यम वर्ग के इसी अपराध बोध को, इसी छद्म चेतना को उद्घाटित करती हैं। यदि कविता ब्रह्म राक्षस में देखें तो उसका नायक ब्रह्म राक्षस खंडहर की बावड़ी में घुसा हुआ है, लगातार स्नान कर रहा है, छपा छप फिर भी मैल, फिर भी मैल। वह चाहता है अपराध बोध को धो देना, लेकिन अपराध इतने गहरे हैं, दाग इतने गहरे हैं कि लागी छूटे ना, धोए नहीं जा सकते। दोस्तों, अंधेरे में कविता उन्नीस में लिखी गई और कई संशोधनों के बाद उन्नीस सौ बासठ में जाकर के अंतिम रूप से निर्मित हुई। आरंभ में इसका नाम आशंका के द्वीप अंधेरे में था और आगे चल करके इसे सिर्फ अंधेरे में नाम मुक्तिबोध ने ही सुझाया कि यह नाम दिया जाए। यह माना गया कि अंधेरे में की पृष्ठभूमि दो घटनाओं से निर्मित हुई। पहली घटना थी एम्प्रेस मिल नागपुर में है, एम्प्रेस मिल, जहाँ मजदूरों पर गोलियाँ चलाई गई थी। तो यह गोली कांड जहाँ मजदूर या सर्वहारा की हत्या की गई, जहाँ जनवाद की हत्या की गई। और दूसरी घटना थी, मुक्तिबोध ने एक किताब लिखी थी, भारत इतिहास और संस्कृति। पुस्तक का नाम था भारत इतिहास और संस्कृति। आरंभ में मध्य प्रदेश सरकार ने इसे सिलेबस में शामिल कर लिया, किंतु पुनः इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। मुक्तिबोध को लगने लगा कि आजाद भारत में, जहाँ आर्टिकल 19 में इस बात का उल्लेख है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिली हुई है, भला वहाँ भी अभिव्यक्ति बाधित है। और तब इन दोनों घटनाओं को, एक तरफ जनवाद की हत्या, सर्वहारा पर गोलीकांड, सर्वहारा पर जानलेवा हमला, और दूसरी तरफ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का बाधित होना, इन दोनों घटनाओं को केंद्र में रखकर यह कविता लिखी गई। और तब आलोचकों ने कहा कि अंधेरे में अभिव्यक्ति के तलाश की कविता है, परम अभिव्यक्ति को खोजने की कविता है। और इसीलिए इसमें रक्तालोक स्नात पुरुष कोई और नहीं, अभिव्यक्ति का परिचायक है, उस आत्मोद्बोधन का परिचायक है जो मध्यम वर्गीय जनता को जगाने के लिए उसके भीतर ही कहीं ना कहीं वह चेतना बैठी हुई है। वह चेतना बार-बार जगाने की कोशिश करती है, किंतु यह मध्यम वर्ग सोया हुआ है, अपनी कमजोरियों में मस्त है, अपनी कमजोरियों से इसे लगाव है, यह सुविधा भोगी है, यह व्यवस्था से लाभ लेना चाहता है। हाँ, मन में यह भी भाव है कि काश व्यवस्था का विरोध करता। दोस्तों, मुक्तिबोध की कविताओं के दो मुख्य विषय हैं, या यूँ कहें इनकी कविताओं के दो हथियार हैं। पहला हथियार आत्मसंघर्ष, द्वंद्व। मध्यम वर्ग इस द्वंद्व से जुड़ा हुआ है। द्वंद्व आप समझ सकती हैं, जिस प्रकार अंधेरे में का नायक अपने कमरे में सोया हुआ है, वह स्वप्न से जागना नहीं चाहता, उसे अपनी सुविधाएँ पसंद हैं, उसे रखता लोक स्नात पुरुष बुलाना चाहता है, लेकिन कहता है मुझे ऊंचाइयों से डर लगता है, तुम चाहते हो कि मैं रस्सी के पुल लांघ कर आऊँ, नदी नाले गहवर को पार करके आऊँ, तुम मुझे चाहते हो पर्वत श्रेणी की तुंगता पर बैठाना, लेकिन मुझे अपनी सुविधाओं को त्याग कर, अपनी कमजोरियों को त्याग कर तुम्हारे पीछे आना पसंद नहीं।
ये मध्यम वर्ग की कमजोरियाँ। लेकिन चूँकि मध्यम वर्ग आया है निम्न वर्ग से, भारत में वास्तव में कोई मध्यम वर्ग था ही नहीं। ये तो अंग्रेजी संस्कृति के आने के बाद हम लोग अंग्रेजी शिक्षा, नवजागरण परक चेतना और पूंजीवादी मूल्यों को समझ करके निम्न वर्ग से ही, सर्वहारा से ही, आम आदमी से ही हम निकल कर पढ़ लिख कर एक नए वर्ग की शक्ल में बदल गए मध्यम वर्ग। इसलिए मध्यम वर्ग का पशुपेश है, उसका द्वंद्व है, वह कसमकस में जी रहा है। एक तरफ वह चाहता है कि जिस वर्ग से आया है यानी आम आदमी, सर्वहारा के हितों की रक्षा हो सके, किंतु इस मध्यम वर्ग की आँखें टंगी हुई हैं उच्च वर्गीय महत्वाकांक्षाओं पर। इसलिए एक तरफ ये पूंजीवादी महत्वाकांक्षाओं को साधना चाहता है और दूसरी तरफ निम्न वर्गीय हितों की भी बात करता है। तो मुक्तिबोध की कविताओं में एक तरफ द्वंद्व है, आत्मसंघर्ष है, और दूसरी तरफ उनकी कविताओं में व्यक्तित्वांतरण है, व्यक्तित्व का परिवर्तन। जाहिर सी बात है कि मध्यम वर्ग आत्मकेंद्रित है, सेल्फ सेंटर्ड, आत्मचेतस, अपने बारे में सोचने वाला, किंतु यह विश्व चेतस बनना चाहता है। यह चाहता है विश्व कल्याण के लिए जीना, लेकिन एक तरफ अपनी जीवन धर्मिता के लिए भी जीना चाहता है। यानी एक तरफ यह अपने जीवन के बारे में सोचता है, इसमें जीवन धर्मिता है, दूसरी तरफ समाज के बारे में भी सोचता है, समाज धर्मिता भी है, और इसीलिए पिस गया यह भीतरी और बाहरी दो कठिन पाटों के बीच। ऐसी ट्रेजेडी है नीच, इस मध्यम वर्ग की ट्रेजेडी है। दोस्तों, जाहिर सी बात है कि जहाँ द्वंद्व की बात होगी और व्यक्तित्वांतरण, व्यक्तित्व का अंतरण परिवर्तन, कि यह मध्यम वर्ग व्यक्तिवादी रहा है, यह मध्यम वर्ग आत्मकेंद्रित रहा है, यह मध्यम वर्ग आत्मचेतस सिर्फ अपने बारे में सोचने वाला, और इसीलिए यह चाहता है कि विश्व के बारे में भी सोचे। अंततः यह विश्व चेतना से जुड़ता है, समाज से जुड़ता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो जाती है। तो जाहिर सी बात है कि मध्यम वर्ग अपने भीतर घुटने वाला वर्ग है, अपने भीतर के घुटन को व्यक्त करने का नाम ही मुक्तिबोध है। मुक्तिबोध की कविताएँ मध्यम वर्ग के भीतर चल रहे संत्रास को, द्वंद्व को उद्घाटित करती हैं। तो फ्रायड की शब्दावली में, फ्रायड की भाषा में मन के तीन हिस्से हैं, चेतन मन, अवचेतन मन, अचेतन मन, ईड, ईगो, सुपर ईगो।
Conscious mind, subconscious mind, unconscious mind. दोस्तों, जो हमारी इच्छाएँ बार बार दबाई जाती हैं या जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं हम कर पाते, ऐसी इच्छाएँ अवचेतन मन में बैठ जाती हैं। अवचेतन मन के अमूर्त भावों, उन अमूर्त इच्छाओं को ही मुक्तिबोध ने अपनी कविताओं में व्यक्त किया है। यानी मुक्तिबोध की कविताएँ अवचेतन मन के भावों विचारों को व्यक्त करती हैं। यही वजह है कि मुक्तिबोध ने फैंटेसी शैली को अपनाया। क्या है फैंटेसी शैली? अवचेतन मन के अमूर्त भावों और विचारों को बिंबों और प्रतीकों के माध्यम से सबसे पहले स्वप्न कथा, दीवा स्वप्न में बदलने की कोशिश और फिर उस स्वप्न कथा को कविता का नाम देना। यानी अवचेतन मन के अमूर्त भावों विचारों को बिंबों प्रतीकों के माध्यम से कविता में उतारने का नाम ही फैंटेसी शैली है। अब जरा समझिए, यही वजह है कि मुक्तिबोध की कविताओं में अवचेतन मन के अपराध बोध है, गुहा अंधकार है, तिलस्मी खो है, गुफाएँ हैं, बावड़ियाँ हैं, कहीं पहाड़ है, कहीं बरगद है, कहीं डरावने पेड़ हैं। ऐसे भयावह जटिल बिंबों प्रतीकों का सहारा लिया तो इनकी कविताओं में फैंटेसी शैली के कारण जटिल और भयावह बिंबों का प्रयोग है। दूसरी बात कि ये मध्यम वर्ग कई दिनों से सपना देखता आ रहा होता है। इसकी स्वप्न कथा लंबी होती है, उसमें कई कड़ियाँ जुड़ती हैं और कई कड़ियाँ टूटती भी हैं। तो ऐसी स्वप्न कथा को व्यक्त करने के लिए छोटी कविता नहीं, मुक्तिबोध ने लिखा कि छोटी कविताएँ मुझे अधूरी लगती हैं, इसलिए मैं छोटी कविता नहीं लिखता। तो ज़ाहिर सी बात है कि मुक्तिबोध व्यक्तित्वांतरण, आत्मसंघर्ष, मध्यम वर्ग के द्वंद्व को व्यक्त करने के लिए फैंटेसी शैली की कविता लिखते हैं, जिसमें जटिल और भयावह बिंबों और प्रतीकों का प्रयोग किया गया। इसीलिए ये कविताएँ छोटी न होकर स्वप्न कथा को व्यक्त करने के लिए विस्तृत रही हैं, लंबी रही हैं, सुदीर्घ रही हैं। कुछ बातें समझ में आ रही हैं दोस्तों?
दोस्त, अंधेरे में कविता के कुल आठ बंद हैं। आप उन्हें खंड कह लीजिए, उन्हें बंद कह लीजिए। बंद इसलिए कहना थोड़ा उचित नहीं है क्योंकि मुक्तिबोध ने छंदों का प्रयोग नहीं किया, उनकी कविता छंदबद्ध नहीं है और मुक्त छंद की भी नहीं है, बल्कि छंद मुक्त कविता है, जहां विराम, लय, तुक, वर्णों मात्राओं की गिनती कोई मायने नहीं रखती, कविता का कोई अनुशासन नहीं रह, रह जाता, कविता मानो गद्य की तरह प्रवाहित हो रही हो, तो ऐसी कविता को छंद मुक्त कविता कहते हैं। अंधेरे में कुल आठ बंद हैं या आठ खंड हैं। इस कविता का नायक, काव्य नायक, स्वप्न में कई कथाओं को देखता है, कई कड़ियों को देखता है। आलोचकों ने लिखा कि मुक्तिबोध की कविता में जो नायक है उसी से जुड़ा हुआ एक कथावाचक भी है। मुक्तिबोध अपनी ही कविता में कथावाचक की भूमिका में नजर आते हैं और कहीं ना कहीं वही कथावाचक नायक का श्रोता भी है, उसकी पीड़ा को समझने वाला भी है, चाहे ब्रह्म राक्षस हो चाहे अंधेरे में हो। तो देखा जाए तो अंधेरे में भी दो नायक हैं, एक कविता का नायक काव्य नायक और दूसरा उस कविता के नायक के स्वप्न में जो आ रहा है नायक, वह स्वप्न नायक। काव्य नायक घोर निद्रा में है, सो रहा है, स्वप्न की दशा में, और उसके सपने में एक स्वप्न नायक है। देखता है काव्य नायक जिंदगी के कमरों में अंधेरे लगाता है कोई एक चक्कर बार बार लगातार। पैरों की आवाज सुनाई देती किंतु वह नहीं दिखता। यह काव्य नायक सपने में देख रहा है कि अंधेरे कमरे में कोई चल रहा है। यह अंधेरा कमरा कुछ और नहीं, अवचेतन मन का परिचायक है, जिसके पैरों की आहट सुनाई पड़ती है किंतु वह दिखाई नहीं देता। कि अचानक कमरे में फूले हुए पलस्तर के झर जाने से, पपड़ियों के उभड़ के गिर जाने से मानो एक चेहरे की आकृति बन जाती है। नुकीली नाक, भव्य ललाट, दृढ़ हनु। और तब काव्य नायक सपने में ही पूछता है, कौन मनु? क्या तुम मनु हो? क्योंकि मनु ही इतना हृष्ट पुष्ट थे। कामायनी में भी आप देखे होंगे, हाँ, स्फीत वक्ष है, सिराओं में गर्म रक्त लहू धारा का प्रवाह है, यौवन का प्रसार है शरीर में। और फिर इस काव्य नायक को सपने में ही दिखाई पड़ता है शहर के बाहर, पहाड़ी के पार, उस तालाब में जिसका जल श्याम है, उस नील शलील में एक श्वेत आकृति उभरती है। समझ नहीं पाता है काव्य नायक कि जो पपड़ी में चेहरा पलस्तर के झड़ जाने से जो चेहरा उभर के आया, या जो इस तालाब के शलील नील शलील जल में जो श्वेत आकृति उभरी, ये दोनों कौन? या जिसके पैरों की आहट सुनाई पड़ती है वह कौन? कि सपने में ही अचानक काव्य नायक देखता है। दूर वृक्षों के इर्द गिर्द एक तिलस्मी खोह का शिला द्वार खुलता है धड़ से, और उसमें घुसती है लाल लाल मशाल। लाल लाल कोहरे के पास उभर कर आता है साक्षात एक रक्तालोक स्नात पुरुष। और तब काव्य नायक पहचानने लगता है कि यह वही आकृति है जिसे मैंने देखा था तालाब के नील शलील जल में, जिसे मैंने देखा था कमरे के पलस्तर के झड़ने में, वहां भी यह वही आकृति थी। सपने में है, पूरी कथा स्वप्न में चल रही है। फैंटेसी शैली की यही पहचान है कि वहां स्वप्न कथा चलती है। और उस स्वप्न कथा में फिर आगे बढ़कर देखता है, अरे हाँ, दरवाजे की साकल बज रही है बार बार लगातार। काव्य नायक को लगता है कि दरवाजे पर कोई साकल बजा रहा है, लेकिन यह थका हुआ है, अपनी कमजोरियों में उलझा हुआ है। यह अपने भीतर के उद्बोध को, अपनी चेतना को, भीतर से उमड़ रही आंदोलिता, उस गुंजायमान स्वर को सुनना नहीं चाहता। हालांकि यह जान गया है कि यह इसी की अपनी आवाज है। बाहर जो बार बार साकल बजाई जा रही है वह कोई और नहीं, रक्ता लोक स्नात पुरुष है, कोई और नहीं, इसे जगाने के लिए, इसे इसी की बात बताने के लिए है। परंतु यह तो मध्यम वर्गीय सुविधा भोगी नायक है, यह क्यों उसकी बात सुने? इसीलिए कहता है वह चला जाएगा, लौट जाएगा, जैसे आया वैसे ही चला जाएगा, बजाने दो साकल।
किंतु फिर इसे आभास होता है, नहीं नहीं, मैं उसे छोड़ नहीं सकूंगा, मैं उससे दूर नहीं रह सकूंगा, चाहता हूं उसमें जाकर घुल जाऊं, मिल जाऊं। यह पहचान गया है कि रक्तालोक स्नात पुरुष कोई और नहीं, आत्मा की प्रतिमा है, भीतर द्वंद्व का तनाव है, भीतर का ही मूर्त रूप है। इसलिए वह सदियों से जंग खाई जमी हुई सिटकिनी को जबरदस्ती हिलाकर, दरवाजे को खोलकर, अपने कमजोर घुटनों को मसल कर मल कर लड़खड़ा कर उठकर जाना चाहता है, किंतु जैसे दरवाजा खोलता है, स्वप्न नायक रक्तालोक स्नात पुरुष जा चुका है। अंधियारे में पहरा देता पीपल, रात का पक्षी कहता है, वह चला गया, वह नहीं आएगा, वह आएगा ही नहीं अब तेरे द्वार, वह चला गया गांव में, शहर में, तू जा, उसकी खोज कर, उसकी शोध कर, वही तुम्हारी गुरु है, वह तुम्हारी परम अभिव्यक्ति है, तू उसका शिष्य है। दोस्तों, काव्य नायक सोचने लगता है कि यह रक्तालोक स्नात पुरुष ऐसा क्यों है, क्यों छत विछत है, क्यों इसका कपड़ा फटा हुआ है, इसे रोटी पानी कौन देता होगा। और तब श्रीकांत वर्मा जैसे आलोचकों ने यह माना कि स्वाधीनता के पश्चात यह कोई और नहीं, भारत की तस्वीर है, लोकतंत्र के आहत होने की तस्वीर है, जनवादी क्रांति के आहत होने की तस्वीर है। यह रक्तालोक स्नात पुरुष जनवाद का छत विछत रूप है, समाजवादी आदर्शों के गिरने का रूप है। किस प्रकार समाजवादी आदर्शों के साथ धोखा किया गया, उसी का प्रतीक है। कई आलोचकों ने इस कविता के विषय में कई प्रकार की अपनी धारणा व्यक्त की। किसी ने इस रचना को खंडित रामायण की उपमा दी। नामवर सिंह जैसे आलोचकों ने कहा कि इसमें अस्मिता की खोज है, तो शमशेर बहादुर सिंह जैसे आलोचकों ने इसे इस्पाती दस्तावेज की उपमा दी। दोस्तों, काव्य नायक सपने में ही है, सपने में ही रक्तालोक स्नात पुरुष की छवि देखता है और सपने में ही उसे खोजने की तलाश करता है, दरवाजा खोलता है, किंतु वह मिलता नहीं। और फिर सपने में ही देखता है एक विचित्र गंभीर क्विक प्रोसेसन को।
जिसमें शहर के सभी संभ्रांत उच्च मध्यम वर्गीय लोग, नामी गिरामी विद्वान, जगमगाते कवि, आलोचक, विद्वान, पत्रकार, यहाँ तक कि सेना के अधिकारी तथा अन्य शीर्षस्थ अधिकारी, शहर का कुख्यात अपराधी हत्यारा, ये सभी उस प्रोसेशन में शरीक हैं, जो रात को तो जुलूस निकालते हैं, किंतु दिन में षड्यंत्र करते हैं अपने बंगले, अपने दफ्तर, अपने घरों में बैठकर। काव्य नायक सपने में ही यह पहचान लेता है कि अरे ये रक्तपाई वर्ग से नाभि नाल, नाभि से बंधे जुड़े लोग हैं। ज़ाहिर सी बात है कि मध्यम वर्ग अपने ही लोगों के खिलाफ है। वह व्यवस्था में जुड़कर व्यवस्था का दूध पी रहा है, लेकिन व्यवस्था को भोगने के फिराक में इस बात को भूल गया है कि व्यवस्था आम आदमी की लाश पर खड़ी की गई है। मुक्तिबोध की कविताएँ लोकतंत्र में आई गिरावट, राजनैतिक चरित्र के पतन जैसे मुद्दों को उद्घाटित करती हैं। इसलिए माना गया कि संस्कारों से व्यक्तिवादी होने के बाद भी इनकी कविताएँ मार्क्सवाद और समाजवाद को उद्घाटित करती हैं। यह काव्य नायक देखता है कि प्रोसेशन में चल रहे कुछ लोगों की निगाहें इस पर पड़ती हैं और आवाज़ आती है, दागो गोली, मारो साले को। पकड़ा जाता है काव्य नायक सपने में ही और उसे ऐसा लगता है कि मानो किसी काली डैश की घनी काली पट्टी से आँखें उसकी बाँध दी गई हैं, खड़ी पाई की सूली पर टांग दिया गया है, किसी शून्य के खड में गिरा दिया गया है। देखिए तो कविता के आगे भी ऐसे भाव हैं, जहाँ वह कहता है कि व्यवस्था के द्वारा उसे पकड़ लिया जाता है। यह व्यवस्था नहीं चाहती कि कोई जागे। किसी में सच्चित वेदना का भाव उभर करके आए। मुक्तिबोध की कविताएँ संवेदनात्मक ज्ञान और ज्ञानात्मक संवेदना से टकराती हैं। मुक्तिबोध जानते हैं कि मध्यम वर्ग के पास ज्ञान की कमी नहीं, वह ज्ञान विज्ञान की राजधानी। परंतु अपने ज्ञान का सामाजिक संवेदना के उद्देश्य से प्रयोग नहीं कर पाता। और इसलिए मध्यम वर्ग में खीज है, चिढ़ है। ब्रह्म राक्षस इसी बात का परिचायक है। और अंधेरे में का नायक भी कहीं ना कहीं इसी भाव से जुड़ा हुआ है। वह पढ़ा लिखा है, मध्यम वर्गीय, सब कुछ जानता है, यहाँ तक कि वह चेहरे पहचान गया। वह कहता भी है कि मैंने इन्हें पहचान लिया, अब इसकी मुझे और सजा मिलेगी।
इसलिए व्यवस्था के सामने वह बैठाया जाता है, एक टूटे सा स्टूल पर बैठा दिया गया हूं और मेरे सील की हड्डी तोड़ी, शीश की हड्डी तोड़ी जा रही है। स्क्रीनिंग करो mister Gupta, cross examine him thoroughly. आज की व्यवस्था ऐसे जागरूक लोगों के खिलाफ है। जो लोग जाग जाते हैं, जो सर्वहारा यह जान जाता है कि व्यवस्था में सेंध है, व्यवस्था के पोल को पकड़ लेता है, उसकी कमियों को जान जाता है, उसके उत्पीड़क चरित्र को पकड़ लेता है, तो वह व्यवस्था के लिए स्वास्थ्यकर नहीं रह जाता। ऐसे में व्यवस्था उसके साथ यही करती है जो इस कविता में नायक के साथ। कविता में आगे बढ़ें तो मार्शल लॉ की चर्चा है, जहां सैनिक सत्ता लागू की जाती है, लोकतंत्र की सारी शक्तियां सैनिक हाथों में सुरक्षित हो जाती हैं, अधिनायकवाद, निरंकुशता, तानाशाह का जन्म होता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता खत्म कर दी जाती है, जनता को उफ तक करने का मौका नहीं दिया जाता। अंधेरे में कविता एक तरफ मार्शल लॉ के विरोध में है तो दूसरी तरफ फासिस्ट शक्तियों के विरोध में, जो निरंकुशता से व्यक्तिगत हितों के लिए, अपने लाभ के लिए जन सामान्य को सिर्फ कचड़े का ढेर समझती हैं। कविता में आगे काव्य नायक अपने स्वप्न में बढ़ता है, वह भागता है। कविता की कई पंक्तियां दोहराई जाती हैं, कुछ पंक्तियां बार बार दोहराई जाती हैं। भागता मैं होश छोड़कर घूम आया कई मोड़ छोड़कर, यह काव्य नायक भी भाग रहा है अपने होशो हवास छोड़ करके, कई मोड़ घूम आता है वह और देखता है आगे एक बरगद जिस पर पागलों के कपड़े टंगे हैं। बरगद या इस प्रकार के पेड़, इस प्रकार के तिलस्मी रूप प्रतीक मुक्तिबोध की कविताओं में आप कई स्तरों पर देखेंगे। मुक्तिबोध लिखते हैं, यह बरगद गरीबों का उपेक्षित सर्वहारा का यही घर भी है और यही उनके लिए छत भी है। और वहीं एक सरफिरा रहता है जो आज पता नहीं कैसे अब सरफिरा नहीं, अब वह आत्म उद्बोधित हो चुका है। वह जान गया है कि शहर में मार्शल लॉ लागू हो चुका है, मानो उसे पता चल गया है, इसलिए वह मुझे भी जगाने के लिए गीत गा रहा है। वो मेरे आदर्शवादी मन, वो मेरे सिद्धांतवादी मन।
मर गया देश जीवित बच गए तुम, लिया बहुत बहुत तुमने, दिया बहुत बहुत कम। वह गीत गा रहा है। जाहिर सी बात है, इस गीत का भाव है, उदरम भरी अनात्म बन गए, भूतों की शादी में कनात से तन गए, किसी व्यभिचारी के बन गए बिस्तर। लोकहित पिता को घर से दिया निकाल और जन मन करुणा रूपी माता को दिया हंकाल। मानो मध्यम वर्ग के गाल पर यह तमाचा है, यह चाटा है। कह रे मध्यम वर्ग, तुमने लोक करुणा को मन से निकाल दिया, जन सामान्य के लिए हितों की बात सोचना बंद कर दिया, सिर्फ अपने ही कीचड़ में सन गए तुम। बौद्धिकता और तर्क जाल को छोड़कर सिर्फ तुम निष्क्रिय हो गए, अपने में केंचुए की तरह सिमट गए। और मानो काव्य नायक इस गीत को सुनकर, सिरफिरे के गीत को सुनकर स्वयं उद्बोधित हो चुका है, जाग चुका है, वह जान चुका है कि रक्तालोक स्नात पुरुष ही उसकी आत्मा की पीड़ा है, उसी की बात को सुनना है, क्योंकि वही उसकी आत्मा का प्रतीक है, वह भीतर के भावों का मूर्त रूप है। सपने में वह भागता है, कई चौराहे लांघ आता है और फिर उसे पाषाण मूर्ति तिलक की मिलती है। आंखों में मानो बिजली के फूल कांप रहे हों, अंगारे दहक रहे हों, होठों पे पाषाणी मुस्कान जमी हुई हो, मानो वह मूर्ति हिल रही हो, क्रोध में कांप रही हो, और नासिका से लहू की धारा, गर्म गर्म धारा फूट पड़ी है। आलोचकों ने लिखा कि तिलक की पाषाण मूर्ति से रक्त की यह गर्म धारा का फूटना कुछ और नहीं, जनवाद का खून है, लोकतंत्र का खून है, सर्वहारा चेतना का खून है। काव्य नायक सपने में और आगे बढ़ता है तो देखता है गांधी को, एक हाथ में डंडा, कंधे पे बोरा, गोद में बच्चा, नाक में चश्मा लिए गांधी, सर्दी में बोरा ओढ़े ठिठुर रहे हैं गांधी। पास जाता है, देखता काव्य नायक गांधी की यह दशा। जाहिर सी बात है कि आजाद भारत में गांधीवादी मूल्यों के साथ यही होना था। आप यूं कह सकते हैं कि मुक्तिबोध तो मार्क्सवादी है। मुक्तिबोध की कविताओं में समाजवादी प्रभाव, जैसा कि हमने आरंभ में देखा कि मुक्तिबोध समाजवाद के भी पक्षधर रहे हैं, किंतु उससे पहले व्यक्तिवाद के भी पक्षधर गांधी व्यक्तिवादी थे, याद रखिएगा।
कहा करते थे कि पहले खुद गुड़ खाना छोड़ो, तब तो दूसरे को सलाह दो। और यही बात मुक्तिबोध, पूरी दुनिया को साफ करने के लिए एक मेहतर चाहिए, पर मैं वो हो नहीं पाता। यह समझा जा सकता है कि गांधी उस शिशु को मुक्ति काव्य नायक के हाथों सौंप कर प्रसन्न हो जाते हैं कि यह लो अब तक मेरे पास सोया हुआ था, इसे सुरक्षित रखना, इसे संभाल के रखना। गांधी कहते हैं कि हम हैं गुजर गए जमाने के चेहरे, तू यहाँ से चला जा, तेरा यहाँ नहीं कोई काम। यह समझा जा सकता है कि आजाद भारत में लोकतंत्र तो आया, ज्ञान विज्ञान की स्थापना हुई, औद्योगिक व्यवस्थाएं फली फूली, लेकिन गांधीवादी मूल्यों की हत्या हुई, सत्य, न्याय, निष्ठा, अहिंसा के लिए जगह नहीं रह गई। इसलिए गांधी के मुंह से यह बात कि हम हैं गुजर गए जमाने के चेहरे। काव्य नायक गांधी और तिलक से मिलकर आगे बढ़ता है और मानो स्वप्न भंग होता है। स्वप्न भंग होते ही सब कुछ समझ चुका है कि अब अभिव्यक्ति पर ताला जो लोग लगा रखे हैं वह बर्दाश्त नहीं करेगा। इसलिए कहता है काव्य नायक, अब अभिव्यक्ति का खतरा उठाना होगा, अब अभिव्यक्ति के सारे खतरे उठाने होंगे, तोड़ने होंगे सारे मठ गढ़ सब। पहाड़ी के उस पार झील में जो स्वर्ण कमल हिल रहा है, कहता है उसमें गहरे धंस कर उस नील कमल को पाना है, उस लाल कमल को पाना है। दोस्तों, लाल रंग मार्क्सवादी समाजवादी क्रांति का परिचायक है। आप कई कविताएं देखेंगे, सुबह होते होते छोटे छोटे हाथ लाल कमल से खिल उठते हैं, जनवादी कविताएं। और तब इस काव्य नायक को इस बात की समझ है, यह जान चुका है कि व्यवस्था तो ऐसे ही चलेगी, लेकिन मध्यम वर्ग को जाग करके वर्ग समूह को समझते हुए जनवादी क्रांति को जीवित रखना होगा, क्योंकि मार्शल लॉ तो ऐसा चलता रहेगा। अंधेरे में कविता नेहरू युग पर व्यंग भी है। अंधेरे में कविता ठीक आजादी के बाद आजादी के मूल्यों से विश्वासघात पर भी व्यंग है। कि किस प्रकार आजादी के रखवालों ने ही आजादी के साथ विश्वासघात किया। इसलिए कविता में कहीं आग लग गई, कहीं गोली चल गई।
यह समझा जा सकता है कि कविता फैंटेसी शैली में लिखी गई एक ऐसी कविता है जो स्वप्न कथा के माध्यम से मध्यम वर्ग के अमूर्त भावों, विचारों को बिंबों और प्रतीकों के माध्यम से उद्घाटित करती है। इस कविता का उद्देश्य जनवादी क्रांति की स्थापना, जनवादी समाजवादी मूल्यों की स्थापना, फासिस्ट शक्तियों का विरोध करना है, पूंजीवादी शक्तियों का विरोध करना है, अवशिष्ट सामंती और पूंजीवादी मानसिकता का विरोध, अधिनायकवाद का विरोध इस कविता का एकमात्र उद्देश्य है, समाजवाद की स्थापना। क्या मैं उम्मीद करूं कुछ बातें समझ में आई दोस्तों? अगले वीडियो तक बने रहें, तब तक ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्ते दोस्तों।